From panic to power अपनी चिंताओं को शांत करने, अपने डरों को जीतने और अपने जीवन को नियंत्रण में रखने के प्रमाणित तकनीक। एक सेल्फ हेल्प पुस्तक है जो Lucinda Bassett द्वारा लिखी गई है। यह पुस्तक चिंता और भय को प्रबंधित करने के लिए रणनीतियों और तकनीकों का प्रस्ताव करती है। तो आइए जानते हैं इस किताब के कुछ महत्वपूर्ण अध्यायों के बारे में। चिंता की समझ। From panic to power के पहले अध्याय में चिंता की महत्वपूर्णता पर ध्यान केंद्रित करती है। वे बताती हैं कि चिंता के विभिन्न पहलुओं को समझने के लिए उपायों और तकनीकों की आवश्यकता है। इस अध्याय में उन्होंने चिंता के कारणों की पहचान और उनका संबोधन करने के लिए विभिन्न तकनीकों का परिचय दिया है। पैनिक के लक्षणों की पहचान, from panic to power के दूसरे अध्याय में पैनिक और उसके लक्षणों की पहचान पर ध्यान केंद्रित करती हैं। वे बताती हैं कि पैनिक के लक्षणों को समझना महत्वपूर्ण है ताकि व्यक्ति उनसे समझ सके और सही समय पर उन्हें निपटा सके। इस अध्याय में विभिन्न पैनिक लक्षणों की पहचान की गई है, जैसे शारीरिक असुविधा, मानसिक असंतुलन और भयानक अनुभव। यहाँ पर व्यक्ति को अपने लक्षणों को पहचानने और उनके साथ कैसे संबोधन करने के तरीकों का विवरण भी दिया गया है। डरावने विचारों का सामना। From panic to power के तीसरे अध्याय में डरावने विचारों के सामने कैसे खड़े होना है, इसके बारे में बताती हैं। वे बताती हैं कि भयानक विचारों से सामना करने की कला को सीखना और मास्टर करना महत्वपूर्ण है। इस अध्याय में विभिन्न तकनीकों का विवरण दिया गया है, जो व्यक्ति को उन डरावने विचारों का सामना करने में मदद कर सकती हैं। वह यह भी बताती हैं कि कैसे अपने विचारों को पुनर्निर्माण करने और सकारात्मक रूप में परिवर्तित करने के लिए कदम उठाए जा सकते हैं। शांति की तकनीकों का सीखना। From panic to power के चौथे अध्याय में शांति की तकनीकों को सीखने के बारे में विस्तार से चर्चा करती हैं। यहाँ पर ध्यान, श्वास प्रशांति और गहरी शांति की तकनीकों का परिचय दिया गया है। ये तकनीकें संवेदनशीलता और सामग्रीता को बढ़ाने, स्थिरता को प्राप्त करने और चिंता और डर को कम करने में मदद करती हैं। व्यक्ति को इन तकनीकों को अपनाकर अपने मानसिक और भावनात्मक स्थिति को संतुलित और शांत बनाने में मदद मिलती है। आत्म मूल्यांकन का निर्माण। From panic to power के पांचवें अध्याय में आत्म मूल्यांकन को कैसे बढ़ाया जा सकता है, इस पर ध्यान केंद्रित करती हैं। यहाँ पर वे आत्मस्वीकृति, सकारात्मक सोच और स्वाभिमान को बढ़ाने के उपायों पर चर्चा करती हैं। ये तकनीकें व्यक्ति को अपने स्वार्थ को समझने, अपनी क्षमताओं को मान्यता देने और स्वाभाविक रूप से आत्मसंज्ञान को बढ़ाने में मदद करती हैं। यह अध्याय व्यक्ति को अपनी अहमता की महत्वपूर्णता को समझने और अपने आत्मसम्मान को स्थापित करने में मदद करता है। भागने और भय के साथ निपटना। From panic to power के छठे अध्याय में भागने और भय के साथ सामना करने के तकनीकों पर ध्यान केंद्रित करती हैं। वे यहाँ पर भगने और भय से कैसे निपटा जा सकता है, इस पर चर्चा करती हैं।
उन्होंने विभिन्न तकनीकों का विवरण दिया है, जो व्यक्ति को उनके भयों से सामना करने में मदद कर सकती हैं। वे भागने के प्रति प्रतिरोध को कैसे कम करें और उन्हें विजयी बनाने के लिए स्वयं को प्रेरित कैसे करें, इस पर भी चर्चा करती हैं। इस अध्याय के माध्यम से पाठक अपने भयों को सामना करने के लिए नए और प्रभावी उपायों को अपना सकते हैं। लक्ष्य निर्धारित करना और प्राप्त करना। From panic to power के सातवें अध्याय में लक्ष्य निर्धारित करने और उन्हें प्राप्त करने के तकनीकों का विवरण प्रदान करती हैं। वे सफलता के लिए उद्देश्य निर्धारित करने, उन्हें पालन करने के लिए कदम उठाने और आगे बढ़ने के तरीकों पर चर्चा करती हैं। इस अध्याय में विभिन्न उद्देश्यों को कैसे संरचित किया जाए और उन्हें हासिल करने के लिए निरंतरता से काम किया जाए, इस पर ध्यान केंद्रित किया गया है। व्यक्ति को अपने लक्ष्यों की ओर समर्पित रहने के लिए प्रेरित किया जाता है ताकि वह अपने जीवन में सफलता प्राप्त कर सके। संचार कौशल का सुधार। From panic to power के आठवें अध्याय में संचार कौशल को सुधारने के तकनीकों पर ध्यान केंद्रित करती है। उन्होंने यहाँ पर सकारात्मक संवाद, सुनने की कौशल और सामाजिक संबंधों को मजबूत करने के लिए उपायों का वर्णन किया है। वे संचार कौशल को सुधारने के तरीकों को समझाने के लिए विभिन्न तकनीकों और उपायों के उदाहरण प्रदान करती हैं, जिनसे व्यक्ति अपनी संवाद क्षमताओं को बेहतर बना सकता है। इस अध्याय के माध्यम से पाठक संचार कौशल को मजबूत करने के लिए विभिन्न उपायों का उपयोग कर सकते हैं और सकारात्मक संवाद में सुधार कर सकते हैं। संतुलन और स्वास्थ्य का बनाए रखना। From panic to power के नौवां अध्याय में संतुलन और स्वास्थ्य को कैसे बनाए रखने के तकनीकों पर ध्यान केंद्रित करती हैं। वे यहाँ पर शारीरिक, मानसिक और आत्मिक स्वास्थ्य को संतुलित रखने के लिए उपायों का बयान करती हैं। इस अध्याय में विभिन्न तकनीकों का विवरण दिया गया है, जो व्यक्ति को उनके शारीरिक, मानसिक और आत्मिक स्वास्थ्य को संतुलित और मजबूत बनाए रखने में मदद कर सकती हैं। तो दोस्तों, हमारी आज की AudioBook Summary कैसी लगी, कमेंट करके हमें बताएं।